एक स्कूल में सफाई को लेकर दो चात्रों को लोहे की रोड इतनी बुरी तना से उसे पीटा गया है कि दो चात्रों के हाथ टूड गए हैं प्लास्टर चढ़ाना पड़ा है घटना संभल के कस्तूरबा गादी स्कूल की है घटना के बाद चात्रों के परिजनों से जो है उनने जमकर हंगामा किया है और DM से शिकायत के बाद B.A.C. ने जांच के आदेश दे दिये हैं दरसल स्कूल की महिला शिक्षक ने साथवी आठवी के दो चात्रों को पूरी क्लास की सफाई करने को कहा लेकिन जब चात्रों ने सफाई करने से बना कर दिया तो इस से नराज होकर टीचर ने चात्रों को पीटना शुरू कर दिया और अभिभावकों ने इस बात की शिकायत DM को दी है DM ने B.A.C. को फटकार लगाते हुए जांच के निर्देश दिये क्या सब के लगाता हुए देग गढ़ा मंे चैनल में आगे इस द्रा गढ़ाच करें राप ढ़ानी का पीला सब्सदों क्यास मैं अश्यांदा था मन गढ़ाए घांच अज़ो अओन नहीं से आल क्लस में जाकते हगा तो मैंने निष्टे खानियों से पेले लिए घंड़ माझागा अचाब कहा पो अब लग कर लगे अचाब कर लोगी आफ्र पिरगवा तो इसके बाद पीव दर मेरी तो मैंने मुत वाइदी क्यों लगाए नहीं। अबार गांदी आवासी बालिका बिद्याले बाहज होई कि एक फोल टाइम टीचर द्वारा बच्चे से मार पीड़ी गी। उसने इस तरह से बच्चे की बिटाई कर दी जिससे की बच्चे के हाथ फ्रेक्चर हो गए जिसकी तत्काली इलाज करायागी। जांच करवाई SDM साब खंडशिक्षा दिकारी की दिक्सा में जांच चल लगी है। जांच रिबोर्ड आने परा विट्टर करवाई करें।